हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफ़ी थिक फिंगर्स हैं, हल्का सा झुकाव फिंगर्स का मिडल फिंगर की तरफ होता हुआ, जिस वजह से थोड़ी वैराग्य की भावना नेटिव के भीतर रह सकती है। ओवरऑल फिंगर्स के ऊपर काफ़ी सारी सीधी खड़ी रेखाएं आप देख पाएंगे, कुछ इस तरह की बारीक रेखाएं इनकी सभी फिंगर्स के ऊपर नज़र आ रही हैं। ऐसी रेखाओं का होना बहुत ही अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का देखा जा सकता है। अगर हम लेंथ की बात करें तो इनकी शनि फिंगर यानी कि मध्यमा उंगली काफ़ी अच्छी लंबाई में है। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना नेटिव को मेहनती नेचर का बनाता है। एक डिसिप्लिन और अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है और ऐसे व्यक्ति अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम इनकी तर्जनी उंगली की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे हल्का सा अंदर की तरफ झुकती हुई और काफ़ी अच्छी लेंथ में है। इस फिंगर का झुकाव अंदर की तरफ होना नेटिव को फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों को कम करता है। ऐसे व्यक्ति को लंबी दूरी की यात्राएं जीवन में अधिक करनी पड़ती हैं, घर से दूर सेटल होने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं। लेकिन अच्छी लेंथ में इस फिंगर का होना नेटिव को स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज देता है। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं, स्पिरिचुअल और आध्यात्मिक टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में यह फिंगर नजर आ रही है। इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना दर्शाता है कि नेटिव की क्रिएटिविटी का लेवल काफ़ी अच्छा रहेगा, काफ़ी अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। ऐसे नेटिव जिनकी यह फिंगर काफ़ी अच्छी लेंथ में हो, थोड़े रिस्क टेकर होते हैं, जीवन में रिस्क लेने से नहीं घबराते और कई बार तो अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क ले बैठते हैं। अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस की संभावनाएं हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी चीज़ों में इनकी रुचि देखी जा सकती है।
यहाँ पर आप देखेंगे इनकी सबसे छोटी यानी मरकरी फिंगर और सूर्य फिंगर के बीच में अच्छा गैप बनता हुआ नजर आ रहा है। कुछ इस तरह का गैप इन दोनों फिंगर्स के बीच में बनता हुआ, जिसकी वजह से नेटिव काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होता है। ऐसे व्यक्ति अपने सारे डिसीजंस खुद से लेना पसंद करते हैं, किसी के दबाव में रहकर काम कर पाना इनके लिए काफी मुश्किल होता है। थोड़ी जिद्दी पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके माउंट्स को। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इनके मरकरी माउंट के लो सेट होने की। आप यहाँ पर देखेंगे अगर मैं एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की रेखा बनती हुई, जिसमें आप देखेंगे इनका मरकरी माउंट मरकरी फिंगर हल्की सी लो सेट है, जिस वजह से थोड़ी शाई नेचर रहने की संभावनाएं रहेंगी, लेकिन इनकी मरकरी फिंगर की लंबाई में कोई भी कमी नहीं है। यह फिंगर काफ़ी अच्छी लेंथ में है, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी बेहतर रहेंगे। साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफ़ी स्ट्रांग रहता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में बिजनेस के माध्यम से भी धन कमा पाने में सक्षम रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके गुरु पर्वत की। यह जो एरिया है गुरु का एरिया कहलाता है। उभरा हुआ बृहस्पति माउंट नेटिव को ज्ञानवान बनाता है, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। यहाँ पर इस तरह की रेखाओं का होना नेटिव के मल्टीपल सोर्सेस ऑफ इनकम को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति के एक से अधिक सोर्स ऑफ इनकम रहने की संभावनाएं रहती हैं। ऐसी रेखाएं यहाँ पर होने की वजह से नेटिव काफी सिंपैथेटिक स्वभाव का होता है। और अगर हम बात करें सबसे ऊपर वाली रेखा की, इस तरह की रेखा अगर यहाँ से शुरू हो और लगभग यहाँ तक पहुंच जाए, इस तरह से कंप्लीट अर्ध चंद्रमा की आकृति बना दे, तो इसे गुरु वलय का नाम दिया जाता है। और जिन लोगों के हाथ में गुरु वलय बनता है, ऐसे व्यक्ति बहुत ही ज्यादा आध्यात्मिक होते हैं। 40 वर्ष की एज के बाद किसी न किसी स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़कर सोशल वर्क करने की इनके भीतर रुचि देखी जा सकती है। तो यहाँ पर भी कुछ इस तरह के प्रभाव रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर लगभग अधूरा बनता हुआ पार्शियल गुरु वलय नजर आ रहा है। अगर हम शनि की बात करें तो शनि का माउंट इनका दबता हुआ नजर आ रहा है। शनि माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को जीवन में काफी संघर्ष करना पड़ता है। लाइफ में जो चीजें आसानी से मिलनी चाहिए उनमें देरी हो सकती है, इवन मैरिज में भी डिले होने की संभावनाएं रहती हैं। शनि रेखा की बात की जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे शनि रेखा इनके हाथ में कुछ ब्रोकन नजर आ रही है, जिसकी वजह से काफी सारे उतार चढ़ाव जीवन में देखने को मिलते हैं। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा शनि रेखा कहलाती है। आप देख सकते हैं यह रेखा कुछ इस तरह से छोटी-छोटी ब्रेक्स के माध्यम से ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आ रही है। बीच में इस तरह की ब्रेक्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के जीवन में काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स रहेंगे, लेकिन लगभग 36 की एज के बाद ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छी तरक्की पाता है, जिनके हाथ में माइंड लाइन के ऊपर से शनि रेखा स्ट्रांग होती हुई नजर आए। आगे बात करते हैं इनके सूर्य पर्वत की। आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य का एरिया भी शनि माउंट की भांति हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से यश मिलने में कमी महसूस होती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। लेकिन इनके सूर्य पर्वत के ऊपर इस एरिया में आपको एक फिश का सिंबल बनता हुआ नजर आएगा। इस तरह का चिन्ह सूर्य पर्वत पर अगर बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति के भीतर कोई ना कोई ऐसी खूबी, कोई ना कोई ऐसी क्रिएटिविटी जरूर रहती है, जिसकी वजह से नेटिव 40 वर्ष की एज के बाद समाज में बहुत अच्छा मान सम्मान पाने में कामयाब हो जाता है। अगर हम इनके बुध पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे लो सेट होता हुआ मरकरी माउंट, लेकिन साथ ही साथ यह एरिया आपको काफ़ी उठा हुआ भी नजर आएगा, जिसकी वजह से नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन काफ़ी स्ट्रांग होता है, कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छे रहते हैं। यहाँ पर एक ऊपर की तरफ चलने वाली रेखा जिसको मरकरी लाइन कहा जाता है, ओवरलैपिंग के साथ आगे बढ़ रही है, जिसकी वजह से नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन तो स्ट्रांग होगा, लेकिन इस तरह की ओवरलैपिंग इस रेखा में होने की वजह से नेटिव को डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित दिक्कतों का सामना जीवन में करना पड़ सकता है। आप यहाँ पर देखेंगे कुछ बारीक खड़ी रेखाएं आपको नजर आएंगी कुछ इस तरह की। यह रेखाएं अगर बुध पर्वत के ऊपर मौजूद होती हैं तो नेटिव के भीतर काफ़ी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज रहती हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने में काफ़ी सक्षम होते हैं। अगर हम बात करें इनकी हार्ट लाइन की तो आप यहाँ पर देखेंगे हार्ट लाइन के अंत में तीन भाग होते हुए एक इस तरह का ट्राइडेंट का चिन्ह बनता हुआ आपको नजर आएगा। इस तरह का चिन्ह हार्ट लाइन के लास्ट में बन रहा और गुरु पर्वत तक उसकी ब्रांचेस पहुंच रही हों तो ऐसा व्यक्ति बहुत लकी होता है। खासतौर पर अगर ऐसा नेटिव ईमानदारी के रास्ते पर चलता रहे तो जीवन में काफ़ी ऊंचाई तक पहुंचता है। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर यहाँ पर ट्राइडेंट का चिन्ह बन रहा हो, गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतों का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। आगे बात करते हैं इनकी माइंड लाइन की और लाइफ लाइन की। हार्ट लाइन में यहाँ पर एक चीज़ और देखने वाली है कि आपको कुछ हल्की डाउनवर्ड ब्रांचेस की वजह से यहाँ पर कुछ ऐसी फॉर्मेशंस होती नजर आएंगी। जैसे यहाँ पर यह लगभग आइलैंड जैसी फॉर्मेशन बन रही है, कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस हैं, जिस वजह से जीवन में इमोशनल सेटबैक्स मिलते हैं और लेटर एज में चलकर ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कत या कोलेस्ट्रॉल जैसी प्रॉब्लम्स होने की संभावना भी रहती है।
माइंड लाइन की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे एक लंबी इस तरह की माइंड लाइन आपको इनके हाथ में नजर आएगी। ऐसी लंबी मस्तिष्क रेखा का होना नेटिव की काफ़ी अच्छी मेमोरी को इंडिकेट करता है, लेकिन ऐसे व्यक्ति को थोड़ा तनाव भी रहता है जिनके हाथ में लंबी मस्तिष्क रेखा हो और वो कट रही हो। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ रेखाएं इनकी इस लाइफ लाइन को, इस माइंड लाइन को इस तरह से इफेक्ट करती नजर आ रही हैं। इस तरह की रेखाएं होने से नेटिव को स्ट्रेस का सामना करना पड़ता है और यह रेखा अगर काफ़ी अधिक लंबाई में हो तो ऐसे व्यक्ति को जीवन में मूव ऑन कर पाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति पुरानी बातों को भूल नहीं पाते, जिस वजह से जीवन में आगे बढ़ पाने में दिक्कतों का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की तो आप यहाँ पर देखेंगे लाइफ लाइन काफ़ी अच्छी लंबाई में है। इस तरह की लंबी लाइफ लाइन का होना दर्शाता है कि नेटिव अपने जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की भी करेगा और काफ़ी अच्छी और लंबी लाइफ भी रहेगी। यह रेखा आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचती हुई नजर आएगी। लगभग 80 के आसपास की एज रहने की संभावनाएं हैं। इस रेखा में से ब्रांचेस का इस तरह से बाहर की तरफ निकलना लंबी दूरी की यात्राओं को इंडिकेट करता है। फॉरेन ट्रैवल्स ऐसे व्यक्ति के जीवन में काफ़ी रहेंगे क्योंकि यहाँ पर आपको चंद्र पर्वत के ऊपर काफ़ी सारी रेखाएं नजर आएंगी। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव लंबी दूरी की यात्राएं जीवन में कई बार करता है, लेकिन परमानेंट सेटलमेंट की संभावनाएं यहाँ पर कम नजर आ रही हैं, लेकिन लॉन्ग स्टे किसी और कंट्री में हो सकती है। यहाँ पर इतनी सारी रेखाओं का होना चंद्र पर्वत के ऊपर नेटिव को एंग्जाइटी की दिक्कत देता है, बेचैनी की समस्या ऐसे नेटिव को अपने जीवन में फेस करनी पड़ सकती है। अगर हम इनके शुक्र पर, शुक्र पर्वत की बात करें, यह जो एरिया है यह वीनस यानी शुक्र पर्वत का एरिया कहलाता है। उभरा हुआ शुक्र पर्वत नेटिव को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं दिलवाता है, लेकिन इस माउंट के ऊपर काफ़ी सारी ऐसी बारीक रेखाएं हैं, ऐसी आड़ी रेखाएं शुक्र पर्वत के ऊपर मौजूद हों तो नेटिव को रिलेशनशिप्स में और मैरिड लाइफ में दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मैरिड लाइफ में थोड़ी इंस्टेबिलिटी रह सकती है और ऐसी रेखाएं होने से नेटिव को कुछ ना कुछ चिंताएं अपने रिलेशनशिप को और फैमिली को लेकर रह सकती हैं। इन रेखाओं का यहाँ पर होना शुभ नहीं माना जाता। अगर हम इनके हाथ में बनने वाली स्ट्रेस लाइंस की बात करें तो इनकी वजह से थोड़ी एंग्जाइटी की प्रॉब्लम इनको रहेगी, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे चंद्र पर्वत के ऊपर और इवन यहाँ पर बिल्कुल सेंटर में राहु रेखाएं इनकी हथेली में मौजूद हैं। इनकी वजह से नेटिव को अपने जीवन में तनाव का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।